Good morning students, आज मैं टेंथ क्लास के बच्चों के लिए लेके आया हूँ Poem five, जिसका नाम है the ball poem और इसके पोएट हैं John Berryman. तो इस पोएम का जो मेन आइडिया है वो है gains and losses are part and parcel of human life, कि खोना और पाना मनुष्य की ज़िंदगी के एक अंग हैं। तो इसके फर्स्ट स्टैंजा से स्टार्ट करते हैं। What is the boy now who has lost his ball? What what is he to do? I saw it go merrily, merrily प्रसन्नतापूर्वक, बाउंसिंग उछलते हुए, jumping down the street and then merrily over, and there is in the water, no use to say oh there are other balls. तो फर्स्ट लाइन से स्टार्ट करते हैं हिंदी। What is the boy now, कवि कहता है कि एक लड़का जो कि अपनी बॉल को उछालते आ रहा है और उसकी बॉल पानी में चली गई है, वो अब क्या करेगा। Who has lost his ball, जिसकी गेंद खो चुकी है। What what he to do, अब वो क्या करेगा। I saw it go merrily bouncing down the street, कवि कहता है मैंने लड़के को देखा था कि वो अपनी गेंद को उछालते हुए नीचे गली की तरफ जा रहा था। एंड then merrily over, और तब उसकी जो प्रसन्नताएं थी वो समाप्त हो गई। There it is in the water, क्योंकि अब बॉल कहाँ पर है, उसकी बॉल पानी में है। No use to say oh there are other balls, कवि कहता है कि ये कहने का कोई अभिप्राय नहीं है कि और भी बॉल्स हैं, अर्थात कवि उस बच्चे को पैसे दे सकता है और वो बच्चे उस पैसे से नहीं वो ले सकता है, लेकिन कवि उस लड़के को लेसन सिखाना चाहता है कि ज़िंदगी में पाना और खोना एक अनिवार्य अंग है। आइए अब इस पोएम के क्वेश्चंस भी देख लेते हैं। फर्स्ट स्टैंजे के, name the poem and the poet. तो इसका आंसर है the name of the poem is the ball poem and the poet is John Berryman. What has the boy lost, लड़के ने क्या खो दिया है। The boy has lost his ball, his ball अपनी गेंद। Where did the ball land finally, अंत में जो बॉल है वो कहाँ की तरफ, किस तरफ लैंड करती है। इन the water, पानी में चली जाती है। What did the poet see ball bouncing towards, कवि देखता है कि किस तरफ से बॉल उछलती हुई आ रही है। He saw it bouncing down the street, down the street गली में नीचे की तरफ। लास्ट क्वेश्चन है find from the stanza words which mean. Stanza से आपने इन वर्ड्स के मीनिंग देखने हैं। हैप्पीली मैंने ऊपर बताया था आपको, हैप्पीली प्रसन्नतापूर्वक, that means merrily, और जंपिंग उछलते हुए, that means bouncing. Stanza second, no use to say oh there are other balls, इसका मैंने लास्ट स्टैंजा में, फर्स्ट स्टैंजा में मीनिंग बताया था। एन अल्टीमेट, अल्टीमेट फाइनल अंतिम, शेकिंग हिलना, ग्रीफ दुख, फिक्सेस the boy, कवि कहता है कि उस लड़के पर एक ऐसा दुख छा गया जो कि समाप्त होने वाला नहीं था। As he stands rigid, rigid स्थिर, और वो लड़का एक ही जगह पर स्थिर है, खड़ा हुआ है, ट्रेम्बलिंग कांप रहा है, स्टेयरिंग डाउन नीचे की तरफ घूर घूर रहा है जहां पर उसकी बॉल चली गई है। All his young days into the harbour, harbour बंदरगाह, समुद्र के किनारे जो होता है।
तो वो अपने जो दिन है बचपन के उस किनारे पर खड़ा है, वेयर his ball went, जहाँ पर उसकी बॉल पानी में चली गई है। आइए अब इसके क्वेश्चन देखते हैं। How do people generally comfort a boy who has lost his ball? लोग एक लड़के को कैसे सांत्वना देते हैं जो कि बॉल खो चुका होता है? तो इसका आंसर है they generally comfort him saying that he can have another ball. Where does the boy stare at? लड़का कहाँ पर घूर रहा है? He stares at the harbour where his ball went. What comes to his mind when he looks at the ball? Third question है ये। तो the sense of loss comes to his mind that he will never get his ball back. और दो वर्ड है जिनका मीनिंग बताना है स्टैंजा के अकॉर्डिंग। फाइनल, फाइनल का मतलब अल्टीमेट, सारो इसका मतलब grief. Stanza third, an ultimate shaking grief fixes the boy as he stands rigid, trembling, standing, staring down all his young days into the harbour where his ball went. ये लाइंस तो वही है सेकंड स्टैंजे वाली। I would not intrude on him, intrude घुसपैठ करना। कवि कहता है कि लड़के की बॉल खो चुकी है, मैं उसके मामले में कोई भी घुसपैठ नहीं करना चाहता, दखल अंदाजी नहीं करना चाहता। अर्थात कवि कहना चाहता है कि मैं उस लड़के को पैसे दे सकता हूँ दूसरी बॉल खरीदने के लिए। अ डिम, डिम करेंसी, पैसे, मुद्रा, another ball is worthless, worthless बेकार। कवि कहता है कि मैं उस लड़के को पैसे दे सकता हूँ दूसरी बॉल खरीदने के लिए, परंतु यह बेकार होगा। अर्थात उस लड़के को यह ज्ञान नहीं होगा कि भौतिक चीज़ों के खो जाने पर कभी भी दुख प्रकट नहीं करना चाहिए। आइए इसके क्वेश्चन देख लेते हैं। What was the reaction of the boy at the loss of his ball? जब लड़के की बॉल खो जाती है तो उसकी क्या प्रतिक्रिया है? द तो इसका आंसर है the boy was in a state of grief and shock at the loss of his ball. Second question है where was the boy staring down? किस तरफ घूर रहा था वो? स्टेयरिंग घूर रहा था। तो he was staring down the harbour where his ball had gone. Harbour की तरफ घूर रहा था वो। Why did the poet not offer the boy a dime to buy another ball? कवि ने लड़के को बॉल खरीदने के लिए पैसे क्यों नहीं दिए? The poet did not offer the boy a dime because he thought it was useless to do so. Stanza four में है he senses first responsibility. Responsibility जिम्मेदारी। अब वो लड़का अपनी पहली जिम्मेदारी महसूस कर रहा है जो कि बॉल खो चुका है, कि पाना और खोना जिंदगी का हिस्सा है। In a world of possessions, world of possessions भावनाओं का संसार। इसका मीनिंग है कि ये जो संसार है, he means to say that every person has same things which are always dear to him, they are his possessions.
तो पीपल will take balls, लोग हमेशा गेंद लेते हैं। Balls will be lost always, और गेंद हमेशा खो जाती हैं, यानी ज़िंदगी में नुकसान होते हैं और लाभ भी होते हैं। लिटिल बॉय, इस छोटे बच्चे की तरह जिसकी गेंद खो चुकी है। And no one buys a ball back, और कोई भी दोबारा उस गेंद को दोबारा नहीं खरीदता। अर्थात जो हमारे साथ गुजर चुका होता है, जो दुख गुजर चुके हैं, उन्हें कोई याद नहीं करता। Money is eternal, money is eternal, इससे पोएट का मतलब है, here the poet means to say that money can replace the lost things, कि मनी खोई हुई चीज़ों को दोबारा रिप्लेस कर सकती है। आइए इसके क्वेश्चंस देखते हैं। Who senses his first responsibility? The little boy. What does the poet mean when he says world of possessions? तो he means to say that every person has same things which are always dear to him, they are his possessions. What does the poet mean by money is eternal? So here the poet means to say that money can replace the lost things. What does the poet mean by saying balls will be lost always? He means that nothing is permanent in the world. The possessions are liable, L I A B L E, liable to be lost at some point in the person's life. Stanza five है, he is learning, अब लड़का सीख रहा है, well behind his desperate eyes, desperate उदासी भरी आंखों के साथ। The epistemology of loss, epistemology खोने और पाने का विज्ञान। अब लड़का सीख रहा है कि खोना और पाना जिंदगी का एक हिस्सा है, और खोने के बाद how to stand up, फिर कैसे दोबारा खड़े होते हैं। Knowing that every man must one day know, और वो ये जान गया है जो कि हर एक आदमी को एक दिन जा, जा, जान जाना चाहिए। क्या जान जाना चाहिए? Every man must know one day that gains and losses are common things in life and one must learn to put up with them and must know how many days. और कई लोग ऐसे होते हैं जो कई दिनों में जान पाते हैं how to stand up, कि कैसे खड़े होना है। तो अब लड़का उस गेंद को वहीं छोड़ करके चला जाता है और दोबारा से अपनी ज़िंदगी में अपनी ज़िंदगी को जीना स्टार्ट कर देता है। आइए इसके क्वेश्चन देखते हैं। लास्ट टेन जाइए, फाइव क्वेश्चन है। पहला पहला फर्स्ट क्वेश्चन है, why do you think the boy has desperate eyes? लड़के की उदासी भरी आंखें क्यों हैं? The boy knows that he has lost his ball forever and will not ever get it back. What is the boy learning? सबसे important question. He is learning the nature of loss which is part and parcel of life. What must every man one day know? हर एक आदमी को एक दिन क्या पता लगना लगता है लगना चाहिए। Every man must one day know that gains and losses are common things in life and one must learn to put up with them.
तो बच्चों, आपने ये पोएम सुनी पूरी। एक क्वेश्चन मेरा आपके लिए है, D question, what is the theme of John Berryman's poem the ball poem? तो आपने इसको कमेंट बॉक्स में जाकर के रिप्लाई करना है। अगर आपने ये पोएम अच्छी तरह सुनी होगी और लास्ट स्टैंजा स्पेशली, तो आप इस क्वेश्चन का रिप्लाई बहुत अच्छी तरह कर सकते हैं। Thank you and have a good day.